आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, the question says that what is minimum subscription? So minimum subscription क्या है? So अब हम देखते हैं इसके आंसर को। So the minimum amount of money which a company must receive before issue of shares is called minimum subscription. So, so the minimum amount of money which a company must receive before issue of shares is called minimum subscription. So, so money का minimum amount यहाँ पे कंपनी को क्या करना चाहिए? कंपनी को यहाँ पे रिसीव करना चाहिए शेयर्स के इशू करने के पहले, उसको ही क्या बोला गया है? उसको ही यहाँ पे मिनिमम subscription बोला गया है। That means जब, जब यहाँ पे कंपनी क्या करना चाह रही है, जब कंपनी यहाँ पे जनरल पब्लिक को शेयर्स इशू करना चाह रही है तो यहाँ पे पब्लिक द्वारा मिनिमम अमाउंट को क्या करना चाहिए, मिनिमम अमाउंट को सब्सक्राइब करना चाहिए, तभी कंपनी क्या कर सकती है, तभी कंपनी यहाँ पे एप्लीकेंट्स को शेयर अलॉट कर सकती है। और कंपनीज एक्ट 1956 के तहत जो यहाँ पे शेयर्स का मिनिमम subscription होना चाहिए वो इशूड अमाउंट का 90% होना चाहिए। सो, यहाँ पे हम दो सिनेरियो देखते हैं जिससे हमें समझ में आएगा कि किस केस में, किस केस में यहाँ पे शेयर्स अलॉट किए जाएँगे और किस केस में शेयर्स अलॉट नहीं किए जाएँगे। सो, सो क्योंकि यहाँ जो मिनिमम subscription है वो कितना होना चाहिए, अगर यहाँ पे बात करें मिनिमम subscription की तो वो 90% होना चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, तभी हम शेयर्स को अलॉट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे अगर हम केस वन देखें, तो यहाँ पे कंपनी ने कितने शेयर्स इशू कर दिए? कंपनी ने यहाँ पे फाइव लाख शेयर इशू किए और रिटर्न में उसको मिले कितने? कंपनी यहाँ पे क्या कर रही है? कंपनी यहाँ पे फाइव लाख शेयर्स को इशू करना चाह रही है, बट उसे जो अमाउंट मिला है वो कितना मिला है? वो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड के क्या हुए हैं, उसको यहाँ पे अमाउंट रिसीव हुआ है। सो अब इसका अगर हम परसेंटेज देखें, so four five one two three four zero then five one two three four five. So so यहां पे हमने क्या किया है, यहां पे हम परसेंटेज निकाल रहे हैं। सो जीरो से ये जीरो चला गया, जीरो से ये गया, फोर्टी फाइव को हम फाइव से डिवाइड करेंगे, सो नाइन, सो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा यहाँ पे नाइन्टी परसेंट। सो यहाँ पे वो कितना, कितने शेयर्स इशू करना चाह रहे थे, वो यहाँ पे फाइव लाख शेयर इशू करना चाह रहे थे और उनको जो अमाउंट यहाँ पे रिसीव हुआ है वो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का क्या हो गया है, यहाँ पे अमाउंट रिसीव हो गया है। सो ये मिनिमम subscription के क्राइटेरिया को क्या कर रहे हैं, फुलफिल कर रहे हैं। तो ये क्या कर सकते हैं, ये अपने एप्लीकेंट्स को यहाँ पे शेयर इशू कर सकते हैं। अगर दूसरा केस देखें तो यहाँ पे जो वो शेयर इशू करना चाह रहे थे वो कितना था, वो था फाइव लाख और अमाउंट जो रिसीव हुआ है वो फोर लाख का हुआ है। सो, अब अगर इसका हम परसेंटेज देखें तो यहां one two three four five, one two three four five, that means four hundred divided by five, so five eight जब फोर्टी एंड जीरो का जीरो आ जाएगा यहाँ पे, तो एट्टी परसेंट। सो यहाँ पे परसेंटेज कितना निकल रहा है, यहाँ पे परसेंटेज निकल रहा है एट्टी परसेंट, बट हमें पता है कि मिनिमम subscription कितना होना चाहिए था, मिनिमम subscription यहाँ नाइन्टी परसेंट होना चाहिए था। तो केस टू में यहाँ पे कंपनी क्या नहीं कर पाएगी, कंपनी यहाँ पे अपने शेयर्स को अलॉट नहीं कर पाएगी और केस वन में वो अपने एप्लीकेंट्स को शेयर इशू कर पाएगी। सो, सो ये है मिनिमम subscription का कॉन्सेप्ट। सो, सो यहां पे पूछा गया था कि मिनिमम subscription क्या है, तो हमने यहां पे देख लिया है मिनिमम subscription क्या है और यहां पे वो केसेस भी देख लिए हैं जो यहां पे मिनिमम subscription को के कॉन्सेप्ट को डिस्क्राइब कर रहा है। So, so this is the answer of the given question.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।